हेलो स्टूनेंट्स आज हम बढ़ेंगे क्लास एप चप्टर फाइव चप्टर फाइव हमार पास क्या है data handling data handling के बारे में बढ़ेंगे हम कि data handling क्या है शोब से पहले हमार पास बता है data data handling का मीनिग क्या है कि कोई भी आपको data दिया हुआ है ठीक है उस data को arrange करना उस data को हम जब arrange करते हैं या उसको handle करना उसको अच्छे से arrange करना manage करना उसको हम क्या बोलते है data handling अब सबसे पहले हमारे पास क्या है data collection of information as numerical facts about the objects और events is called data data किसी भी चीज़ के बारे में हमारे पास एक collection और information एक numerical facts numbers में जैसे हमारे पास class 6th में कितने बच्चे हैं 7th में कितने बच्चे हैं 8th class में कितने students और 9th में 10th में इसी तरह हैं 6 से लेके 12 तक कि जो हमारे पास students हैं उनका हम collection कर रहे हैं objects और events कोई object होगे students हमारे पास हैं उनका हम collection कर रहे हैं numerical collection कर रहे हैं कि 6th class में 40 बच्चे हैं 7th में 30 हैं 8th में 40 हैं 9th में 43 हैं 10th में 42 हैं 11 12 ऐसे ही कर लेंगे तो उसको हम क्या बोलते हैं data इकठा कर लिया जो हमने उसको हमने क्या बोला data collection of information information click करना as numerical facts numerical means number में about the objects किसी भी objects के बारे में या किसी भी event के बारे में उसको क्या बोलते हैं data उसके बाद आता है कि types of data types of data क्या होता है two types का होता है first होता है discrete और second होता है continuous discrete और continuous के बारे में आप exercise में पढ़ोगे ठीक है उसको open करके बता रखा आपको कि discrete data कौन सा होता है of times each score occurs is a called frequency number of times कि number of times कितने times each score score किया है ऑग्वर is called उसकी वालने जितने times score किया है ठीक है कोई बच्चा कसी भी गेम में पार्टिसपेट कर रखा है किसी बच्चे नहीं तो उसकी pharmacy note कर रहे हैं कि उसने चारव और गॉल्ड मेडल से कर लिए किसे बच्छे कि I'm not कर रहे हैं तो यह हमारे पास पास क्या हो गया उसकी अलग अलग क्लेक्शनों गई पाइब तिने टाइम्स नमबर ओफ है टाइम से एच स्कौर और इस से काड जो हमारे पास किसी भी बच्चे का है हर एक उसके लिए अलग लग लुग वां पॉल देंगे फ्रीक्वेंशी next is range difference between the greatest and list and the list observation is called range कोई भी data आपको दे रखा है उसमें सबसे जो बड़ी हमारे पास जो सबसे बड़ी observation है वो और जो सबसे एक छोटी observation है वो उन दोनों का जो difference होता है उसको क्या बोलते हैं range मान लिया हमारे पास से कोई भी data दे रखा है ये दे रखा आपको data इसमें अगर हमें range फाइंड करने है तो हम range कैसे निकालेंगे सबसे जो बड़ा है वो क्या है 12 है हमारे पास से तो क्या लिखेंगे 12 minus सबसे छोटा हमारे पास क्या है 2 है minus 2 तो इसकी range क्या आएगे हमारे पास से 10 इसी तरह से हम क्या find करते है range कि कोई भी आपको जो data दे रखा है उसमें जो सबसे बड़ी जो सबसे greatest observation है वो minus है सबसे चोटी जो observation है वो उसके बाद है relative frequency relative frequency क्या होता है the ratio of the frequency of each item to the sum of all frequencies is called relative frequency जो हमारे पास frequency दी होती है कोई भी data दे रखा है उसके आपको frequency दे रखी है जसे मालिया 0 से 10 frequency है 5 10 से 20 8 हो गया 20 से 30 ये 9 हो गई 30 से 14 ये 6 हो गई ये दे रखा आपको data ठीक है तो इसमें हमें क्या नहीं करना है relative frequency तो इसके relative frequency क्या होगा frequency of each object 0 से 10 है उसके relative frequency कैसे निकाल लेंगे कि जो है मारे पास frequency 5 है divided by total frequency सभी का total करो 9 प्लस 8 17 17 प्लस 6 है 9 प्लस 8 17 6 5 11 17 प्लस 11 28 तो 5 भाई 28 ये मारे पास क्या हो जाएग उसके relative frequency the ratio of the ratio of the frequency of each item हर एक item के frequency to the sum of all frequencies sum of all frequencies जो all frequencies है उन सभी के sum is called relative frequency उसको हम क्या बोलते हैं relative frequency नेक्स्ट हैं जैसे हमारे पास ये दे रिखा इसका class size क्या 0 से 10 ये हमारे पास क्या होगी lower limit ये होगी upper limit इनके बीच का difference कितना आएगा 10 आएगा तो हमारे पास class size क्या होगा 10 इधर भी 10 होगा ये भी 10 ये भी 10 क्योंकि 20 में से 10 माइनस करेंगे 10 आजएका 30 में से 20 माइनस करेंगे वो भी 10 40 में से 30 करेंगे वो भी 10 तो हमारे पास class size कितना आजएगा 10 next है हमारे पास class mark class mark क्या होता mid value of class interval आपके पास मैंने बताया था class interval 0 से 10 10 से 20 20 से 30 30 से 40 5, 8, 9, 6 ये हैं हमारे पास अब हम इससे क्या बताना है कि class mark class mark क्या बताते है mid value of class interval जो class interval है उसकी mid value अब mid value कैसे find करते हैं upper plus lower कैसे करते हैं upper limit plus lower limit divided by 2 upper limit हमारे पास क्या है 10 plus lower limit हमारे पास क्या है 0 और divided by 2 तो क्या आजएगा 10 को 2 से divide करें क्या आएगा 5 सबी में वही आएगा 20 plus 30 20 plus 30 करेंगे क्या आजएगा 10 plus 20 करें क्या आएगा 30 और 30 को 2 से divide करेंगे तो क्या आजएगा 15 आजएगा तो यह क्या है 5 आएगा इसका 15 आएगा इसका 25 35 यह हमारे पास क्या आजएगा इसका class mark उसके बाद next है मारे पास class frequency the frequency of a particular class interval is called class frequency जो मारे पास class interval है 0 से 10 यह 10 से 20 अब 10 से 20 इसकी class frequency क्या है 8 है मारे पास 20 से 30 की class frequency क्या है 9 और 30 से 40 की क्या है 6 तो इसका हम क्या बोलते है class frequency उसके बाद आता है मारे पास bar graph bar graph कैसा graph होता है एक ऐसा graph जो horizontal और वर्टिकल होता है जो horizontal भी और वर्टिकल भी होता है उसको हम क्या बोल देंगे bar graph बाकि आप questions में करोगे तो और अच्छ से explain करके वहाँ पर figure draw करके बताएंगे आपको कि bar graph कैसा है और histogram क्या है उसके बाद histogram भी क्या होता है और वर्टिकल नेक्स आता है मार पास pie chart pie chart क्या होता है pie chart is the way of representing the data in the form of sector of a circle एक circle दे रखा आपको और उस circle में से यह निकालना मान लिया यह ऐसे कितना भी हो सकता है वो आपके पास किसी ने अपना जो था वो ऐसे भी किया कितने परसेंट food में लगा दिया इतना game में लगाया उसने ठीक है इतना उसने study में लगा दिया इतना पैसा कोई भी आदमी है जो पैसा लगा खर्च कर रहा है इतना food में लगा दिया इतना gaming में लगा दिया इतना study में यह उसने rent में लगा दिया और यह उसने क्या कर ली saving तो इसको हमने किस पर ड्रो कर दिया पाई चार्ट पर ड्रो कर दिया आपका pie chart अब central angle of this vector एक vector है एक sector है ये मान लिया आपके पास एक sector दे रखा है इसका central angle आपसे पूछ रहता है कि इसका central angle क्या है और ये हमारे पास मान लिया 10% है ठीक है तो क्या बोलेंगे value of component value of component हमारे पास कितना है 10 है मारे पास divided by total value इसके total value हमारे पास मान लिया ये 10 है ये 30 ये 20 है ये भी 10 है और ये 5 है इन सभी को total कर देंगे 10 plus 10 20 plus 30 50 plus 70 plus 5 75 और multiply 360 तो ये मारे पास किसका आजेगा food का central angle आ जाएगा ठीक है इस तरह से हमें central angle निकालते हैं ये तो आपको दिया होगा कि figure में की बज़ाई आपको वैसे दिया होगा कि food आपका 10 है तो यहां से हम निकालेंगे तो कितने degree का angle आएगा वही angle बनाता है यहां की कितने degree का angle बनेगा ठीक है ये होता है आपके पा आपड़ेंगे, okay, thank you.